बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my channel. आज हम आते हैं exercise 6.1 के सिक्सटीन टू नाइनटीन तो हम कर चुके हैं। आज हम स्टार्ट करेंगे ट्वेंटी से। इसमें भी हमने यही करना है कि analyse and graph the conics represent by each of the following equations. कुछ इक्वेशंस जो है वो हमें दिए हुए हैं, इनके मुतालिक हमने इनको एनालाइज करना है और उसका ग्राफ भी हमने बनाना है। हमें पता है कि जनरल जो इक्वेशन है सेकेंड डिग्री जो हमारे पास जनरल इक्वेशन है वो है ए एक्स का square plus two h x y plus b y का square plus two g x plus two f y plus c is equal to zero. इसमें हम क्या करेंगे, ए एच बी की वैल्यू फाइंड करेंगे। ए हमारे पास क्या है, एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट फोर है, यहाँ पे ए है तो ए को फोर, ए हमारे पास फोर आएगा। बी जो है, एच जो है, sorry h two h is equal to minus four, तो एच हमारे पास माइनस टू आ जाएगा। फिर उसके बाद बी जो है वो हमारे पास सेवन है। अब हम क्या करते हैं, हमें पता है कि हम जो है एच का स्क्वायर माइनस ए बी से जो है वो ellipse भी बता सकते हैं। अगर ये इक्वल टू ज़ीरो हो तो हमारे पास पैराबोला है, लेस देन ज़ीरो हो तो ellipse है, ग्रेटर देन ज़ीरो हो, ये जो डिस्क्रिमिनेट, ये जो रिलेशन हमें दी हुई, अगर ये ज़ीरो हो तो पैराबोला, अगर लेस देन ज़ीरो हो ellipse, और ग्रेटर देन ज़ीरो हो हाइपरबोला। ये हमें पता है। अब हम क्या करते हैं, h का square minus a b find कर लेते हैं। H का स्क्वायर हमारे पास क्या है, h हमारे पास है माइनस टू का square minus a b, a b जो है four into seven, that is equal to minus two का square is four and four seven सात चौक अट्ठाईस, that is equal to minus twenty four, यानी ये लेस देन ज़ीरो है। H का स्क्वायर माइनस ए बी जो है वो लेस देन ज़ीरो आ रहा है। जब ये लेस देन ज़ीरो होगा तो हमारे पास कोनिक जो है वो क्या होगा, conic is ellipse, conic जो है वो हमारे पास ellipse होगा। अब हम क्या करते हैं, इसका थीटा फाइंड करते हैं। We have to find theta. Theta की हमने वैल्यू फाइंड करनी है। थीटा जो है उसको ये रिलेशन मस्ट बी सेटिस्फाइड होना चाहिए, two h over a minus b. अब टू एच हमारे पास क्या है, माइनस टू है, ए माइनस बी, ए हमारे पास क्या है, ए हमारे पास फोर है और बी हमारे पास है minus seven, that is equal to, इसको जब हम सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो ये हमारे पास आ जाएगा माइनस फोर ओवर माइनस, इन दोनों को जब मैं सब्ट्रैक्ट कर दूंगा ये आ जाएगा थ्री, फोर ओवर थ्री जो है इसका रिजल्ट हमारे पास आएगा। टेन टू थीटा हमारे पास फोर ओवर थ्री आ जाएगा।
हमें पता है कि tan alpha plus beta is equal to tan alpha plus tan beta one minus tan alpha tan beta. अगर हम यहाँ पे टेन थीटा प्लस थीटा लगा दें, यानी ये टेन टू थीटा है, ये हमारे पास आ जाएगा tan theta plus tan theta one upon tan theta tan theta, ये दोनों आपस में ऐड हो जाएंगे two tan theta one minus tan square theta, ये हमारे पास आ जाएगा। यानी टेन टू थीटा की जगह पे मैं two tan theta over one minus tan square theta लिख सकता हूँ। टेन टू थीटा जो है वो फोर ओवर थ्री की इक्वल है, तो ये हमारे पास इस चीज़ की इक्वल आया two tan theta one minus tan square theta four over three. इसको हम उधर ले जाएंगे, इसको हम इधर लाएंगे। इसको जब मैं इधर लाऊंगा थ्री टू ज़ six tan theta four one minus tan square theta, ये आ जाएगा सिक्स टेन थीटा। इसको मैं मल्टीप्लाई कर देता हूँ four four tan square theta, इसको मैं दोनों को मैं इधर लाता हूँ, ये आ जाएगा four tan square theta plus six tan theta minus four is equal to zero. इसको मैं टू से डिवाइड कर लेता हूँ, ये आ जाएगा two tan square theta plus three tan theta minus two is equal to zero. अब ये अगर आप देख लें क्वाड्रेटिक इन टेन थीटा है, जैसे हमें पता है कि ए एक्स का square plus b x plus c is equal to zero, ये जो है क्वाड्रेटिक है एक्स में, तो यहाँ पे हम, हमें जो इक्वेशन दी है ये है क्वाड्रेटिक इन थीटा। फिर फार्मूले का हमें पता है कि x is equal to minus b plus minus b का square minus four a c over two a. तो यहाँ पे हमने ये वाला फार्मूला लगाना है। हमारे पास a जो है वो टू आ रहा है, b हमारे पास थ्री है और c जो है वो माइनस टू है। A is equal to two, b is equal to three, c is equal to minus two. तो x, जैसे x इस चीज़ की इक्वल है, तो टेन थीटा हमारे पास जो है वो minus three plus minus three का square minus four into two minus two, whole is divided by 2 into 2, that is equal to minus 3 plus minus 3 का square is 9 minus minus 4, uh, plus 2 2 is a 4, 4, uh, 4 is a 16 divided by four minus three plus minus, ये दोनों जब आपस में ऐड हो जाएंगे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा डिवाइडेड बाय फोर। ट्वेंटी फाइव जो है ये हमारे पास असल में फाइव का स्क्वायर है, स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपस में cancel, is equal to minus three plus minus five over four. तो टेन थीटा जो है इसकी दो वैल्यू आ जाएगी, minus three plus five over four. Tan theta is equal to minus three minus five over four. अब टेन थीटा यहाँ पे क्या आएगा, टेन थीटा यहाँ पे आ जाएगा टू ओवर फोर और ये हमारे पास वन ओवर टू। यहाँ पे जो है tan theta is equal to minus eight over four, यानी माइनस का नंबर जो है वो आ रहा है। तो थीटा जो है वो हमारे पास बिटवीन ज़ीरो एंड वन है, ये हमने पढ़ा, zero and pi by two, sorry zero to zero और नाइन्टी के दरमियान होना चाहिए। तो ये ये तो हमारे पास सही आ रहा है, लेकिन ये नेगेटिव आ रहा है, इसका मतलब ये कि ये इससे बिलोंग नहीं कर रहा। अगर हम टेन को उधर ले जाएं तो इसकी वैल्यू जो है वो नेगेटिव बन जाएगी, वो इस इंटरवल में से नहीं है, तो लिहाजा हम इसको कंसिडर नहीं करेंगे, सिर्फ इसको कंसिडर करेंगे। तो tan theta is equal to one upon two. अब अगर हम इसका स्क्वायर लें, ये आ जाएगा tan square theta one upon four. Square हमने क्यों लिया, क्योंकि हमें पता है कि one plus tan square theta is equal to secant square theta, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको इस सीकेंट की फॉर्म में लाने की कोशिश कर रहे हैं। तो अब टेन स्क्वायर थीटा है, इसको हम उधर ले जाएंगे, यह माइनस बन जाएगा, secant square theta minus one is equal to one upon four, secant square theta is equal to one upon one plus one upon four, four LCM, four plus one secant square theta five upon four आ जाएगा। अब हम दोनों साइडों का स्क्वायर रूट लेंगे तो सीकेंट थीटा हमारे पास फाइव ओवर फोर का स्क्वायर रूट ये बन जाएगा फाइव, और ये फोर का स्क्वायर रूट हमारे पास जस्ट टू आ जाएगा। अब सीकेंट हमें पता है कि कॉस की इक्वल है, वन अपॉन कॉस की इक्वल है, तो सीकेंट जो है वो वन अपॉन कॉस थीटा और ये five under root over two. जब हम इसको उल्टाएंगे तो ये हमारे पास क्या बन जाएगा, जब हम इसको उल्टाएंगे तो ये आएगा cos theta is equal to, इसको भी हम उल्टाएंगे तो ये टू ओवर फाइव का स्क्वायर रूट आ जाएगा। कॉस थीटा हमारे पास टू ओवर फाइव का स्क्वायर रूट। अब हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए साइन थीटा। हम क्या करेंगे, इसका स्क्वायर लेंगे, cos square theta is equal to four upon five, क्योंकि इसका स्क्वायर लेंगे टू आ जाएगा, स्क्वायर और स्क्वायर रूट आपस में कैंसिल हो जाएंगे। हमें पता है कि cos square theta plus sine square theta is equal to one. हम sine square theta is equal to one minus cos square theta is equal to one minus four over five.
फाइव एल सी एम आएगा, five minus four is equal to one over five. अब sine theta is equal to, इसका भी हम स्क्वायर रूट लेंगे, ये आ जाएगा वन ओवर फाइव का स्क्वायर रूट। तो साइन थीटा हमारे पास ये आ जाएगा और कॉस थीटा जो है वो हमारे पास ये आएगा। ये दो वैल्यूज जो है वो साइन थीटा और कॉस थीटा की आ जाएगी। ये तो हमारे पास साइन थीटा और कॉस थीटा आ गया। अब हमने आगे क्या करना है, आगे जो है हमने एक्स और वाई की वैल्यू फाइंड करनी है, हमने इसको रोटेट करना है। जब हम रोटेट करेंगे तो हमारे पास एक्स और वाई की जो वैल्यूज़ आएगी उसमें हम साइन और कॉस थीटा की वैल्यू पुट करके वो ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन निकालेंगे, इसमें पुट करेंगे, उसके बाद फिर जो है हम आगे इसको सॉल्व करेंगे। अब हम आते हैं transformation equation. The transformation equation is, वो हमारे पास है x is equal to x dash cos theta minus y dash sine theta. और इसी तरह हमारे पास y है y dash sorry x dash sine theta plus y dash cos theta. अब x डैश कॉस थीटा हमारे पास क्या है, बल्कि यहाँ पे मैं पुट कर लेता हूँ, that is equal to x dash cos theta हमारे पास है टू ओवर फाइव का square root minus y dash sine theta जो है वो वन ओवर फाइव का square root. X is equal to one over five का square root two x dash minus y dash. X dash, अब यहाँ पे हम साइन और कास की वैल्यू लगा लेते हैं। साइन जो है वो वन ओवर फाइव का square root plus y dash cos theta जो है वो टू अंडर रूट ओवर फाइव का स्क्वायर रूट। अब y हमारे पास क्या आ जाएगा, आ, ये वन ओवर फाइव का स्क्वायर रूट मैं कॉमन निकाल लेता हूँ, ये आ जाएगा x dash plus two y dash. ये हमारे पास x और y की वैल्यू आ गई। अब हम क्या करेंगे, इसको इसमें पुट कर देंगे। जब इसमें पुट करेंगे तो हमारे पास एक नई इक्वेशन जो है वो बन जाएगी। आ, तो हम क्या करते हैं, इसको इसमें पुट कर लेते हैं। जब हम इसमें पुट करेंगे तो हमारे पास जो न्यू इक्वेशन बन जाएगी वो क्या बन जाएगी, x हमारे पास क्या है, x हमारे पास ये है, तो x की जगह पे हम ये पुट करेंगे, ये आ जाएगा four into one over five का square root Two x dash minus y dash, two x dash minus y dash whole का स्क्वायर, फिर माइनस फोर एक्स जो है वन ओवर फाइव का square root two x dash minus y dash into फिर वाई की वैल्यू हमारे पास है वन ओवर फाइव का square root x dash plus two y dash plus seven y का square x dash plus two y dash. फिर उसके बाद x और y की वैल्यू हम यहाँ पे लिख लेते हैं। Two x dash minus y dash plus six y हमारे पास क्या है one over five x dash plus two y dash minus nine. अब हम क्या करते हैं, इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं। इसको मैं आप वीडियो स्टॉप करके इसको सिंप्लीफाई कर दें, मैं इसको कर देता हूँ। ये हमारे पास क्या आ रहा है, ellipse. इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे तो इसकी ये वाली इक्वेशन बन जाएगी। अब इस ellipse को अगर हम देख लें, इसका जो सेंटर है वो माइनस फाइव कॉमा ज़ीरो, इसका हमारे पास क्या है, सेंटर आ रहा है। जैसे हमारे पास ellipse हो एक्स माइनस एच का स्क्वायर ओवर ए का स्क्वायर प्लस वाई माइनस के का स्क्वायर ओवर बी का square is equal to one, तो इसका सेंटर जो है एट एच वाई के होता है। और उसके साथ साथ a is greater than b, तो इसका जो मेजर एक्सिस है वो एक्स एक्सिस पर होगा, ये भी हमें पता है। ए अगर बी से ग्रेटर हो तो इसकी शेप जो है वो कुछ इस तरह बनेगी। अब हम आते हैं, इसका सेंटर जो है वो हमारे पास माइनस फाइव और ज़ीरो पे है। मतलब ये हुआ कि एक्स डैश जो है वो माइनस फाइव, वाई डैश जो है वो हमारे पास ज़ीरो। तो हमें क्या चाहिए, एक्स डैश, सॉरी ये फाइव का स्क्वायर रूट है, एक्स डैश और वाई डैश की वैल्यू चाहिए। एक्स डैश हमें पता है x cos theta plus y sine theta. X cos theta की जगह पर हम वैल्यू लगा लेते हैं। कॉस थीटा हमारे पास है टू ओवर फाइव का स्क्वायर रूट, फिर प्लस वाई, वाई हमारे पास क्या है वन ओवर फाइव का स्क्वायर रूट, साथ में वाई आ जाएगा। X dash is equal to one over five का square root two x plus y, उसके बाद y dash is equal to minus x sine theta हमारे पास वन ओवर फाइव का square root plus y, ये टू ओवर फाइव का square root with y, y dash is equal to minus one over five का square root minus x plus two y. ये हमारे पास वाई डैश आ जाएगा और ये एक्स डैश। अब ये एक्स डैश की वैल्यू जो है वो हमारे पास माइनस फाइव की इक्वल है, तो यहाँ पे हम माइनस फाइव का स्क्वायर रूट लगा लेते हैं, that is equal to one over five का square root two x plus y. अब फाइव को हम इधर लाते हैं, ये आ जाएगा फाइव का स्क्वायर रूट, फाइव का square root is equal to two x plus y. ये हमारे पास जब दोनों को हम एक कर देंगे तो ये माइनस फाइव आ जाएगा, two x plus y is equal to minus five. उसके बाद हम ये वाई डैश को ज़ीरो लेते हैं। वाई डैश हमारे पास क्या है, वन ओवर फाइव का square root minus x plus two y. ये जब हम उधर ले जाएंगे minus x plus two y उधर जाके ये ज़ीरो बन जाएगा, फाइव का स्क्वायर रूट। अब हम इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कर लेते हैं, इसको टू से मल्टीप्लाई करेंगे, इसमें ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा minus two x plus four y is equal to zero. ये है two x plus y is equal to minus five, ये आपस में कैंसिल, तो five y is equal to minus five, y is equal to minus one. Y अगर माइनस वन हो तो यहाँ पे जब हम पुट करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, माइनस टू, माइनस टू को जब हम उधर ले जाएंगे प्लस टू बन जाएगा, तो x जो है वो हमारे पास माइनस टू आ जाएगा, क्योंकि ये इसके साथ माइनस है, फिर इसको हम मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये माइनस, यानी सेंटर जो है इसका क्या आ जाएगा, माइनस टू कामा माइनस वन। उसके बाद हम आते हैं इसके फोसाई की तरफ। हमें पता है कि ellipse के जो यहाँ पे इस ellipse के जो फोसाई है वो हमारे पास क्या बन जाएंगे, plus minus c comma zero, क्योंकि इसका जो मेजर एक्सिस है वो ऑन एक्स एक्सिस है, इसकी ये वाली शेप बन जाती है, एक्स का स्क्वायर ओवर ए का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर ओवर बी का square is equal to one. अब इसका जो मेजर एक्सिस है उसकी जो फोसाई है वो यहाँ पे आएंगे एफ एफ डैश। अब इसके जो कोऑर्डिनेट है प्लस माइनस सी, क्योंकि हमें पता है कि इसका जो है वो सी व ज़ीरो, इसका माइनस सी व ज़ीरो, इसके फोसाई आएंगे। अब सी की वैल्यू हमें चाहिए, हमें पता है कि बी का square is equal to A का स्क्वायर माइनस सी का स्क्वायर, या सी का स्क्वायर अब ए और बी जो है इक्वेशन हमारे पास थी एक्स डैश प्लस फाइव का स्क्वायर रूट का square over eight plus y dash का square over three is equal to one. ये हमारे पास ए का स्क्वायर आ जाएगा और ये बी का स्क्वायर। तो ए का स्क्वायर जो है वो हमारे पास एट है माइनस सी का स्क्वायर और बी जो है वो हमारे पास थ्री है। इसको हम इधर लाते हैं, three minus eight is equal to minus c का square minus five is equal to minus c का स्क्वायर, माइनस माइनस के साथ कैंसिल, सी बराबर है प्लस माइनस फाइव का स्क्वायर रूट। तो सी की वैल्यू हमारे पास प्लस माइनस फाइव आ जाए, यानी इसके जो फोसाई है वो क्या बन जाएंगे, एफ प्लस माइनस फाइव का square root comma zero. X dash जो है वो हमारे पास प्लस माइनस फाइव आ जाएगा और वाई डैश जो है वो हमारे पास ज़ीरो आएगा। Dash is equal to plus minus five का square root, y dash equal to zero. Since हम जानते हैं कि एक्स, ये हमने जो क्वेश्चन के स्टार्ट में हमने इसको सॉल्व किया था, वन ओवर फाइव का square root two x dash minus y dash. इसी तरह वाई जो है वो हमारे पास जो है वन ओवर फाइव का square root x dash plus two y dash. अब इनको हम सॉल्व करेंगे। एक्स डैश की वैल्यू जो है वो क्या है, वन ओवर फाइव का square root two plus minus five का स्क्वायर रूट माइनस ज़ीरो। फिर उसके बाद इसको भी हम सॉल्व करेंगे, one over five plus minus five का स्क्वायर रूट और ये प्लस माइनस ज़ीरो आ जाएगा, वाई डैश की जगह पे हम ज़ीरो लगाएंगे। अब हम क्या करेंगे, इसको भी सॉल्व करेंगे, इसको भी सॉल्व करेंगे। इसकी प्लस माइनस वाली वैल्यूज़ है और इसकी भी प्लस, यानी दो दो वैल्यूज़ आ जाएंगी। तो एक्स वाई आप जो है इसको खुद सिंप्लीफाई कर दें, इसकी जो वैल्यूज़ है वो आ जाएगी I think two one and minus two व माइनस वन। ये जो है इसके क्या बन जाएंगे, फोसाई बन जाएंगे। आ, उसके बाद वर्टिसेस है, वर्टिसेस का हमें पता है ये हमारे पास क्या है, वर्टिसेस है। ये ए कॉमा ज़ीरो और ये a dash minus a comma zero, यानी ए प्लस माइनस ए व ज़ीरो जो है इसके वर्टिसेस है। तो यहाँ पे वर्टिसेस हमारे पास क्या बन जाएंगे, a plus minus a comma zero. इधर जो इक्वेशन है ए हमारे पास क्या है, ए का स्क्वायर एट है, तो ए हमारे पास प्लस माइनस एट का स्क्वायर रूट बन जाएगा। दोनों दोनों साइडों का हम स्क्वायर रूट लेंगे। आ, अब ए हमारे पास प्लस माइनस एट का स्क्वायर रूट कामा ज़ीरो, यानी ये x dash plus minus eight का स्क्वायर रूट और वाई डैश जो है वो हमारे पास ज़ीरो है। अब हम क्या करते हैं, इसको अगेन इस वाली इक्वेशन में, इस वाली इक्वेशन में हम अगेन पुट करेंगे। x हमारे पास क्या आ जाएगा, वन ओवर फाइव का square root two x dash two into plus minus eight का square root minus y dash जो है वो ज़ीरो है। आ, इसको जब मैं सिंप्लीफाई करूँगा तो हमारे पास क्या आ जाएगा, वन ओवर फाइव का square root with two plus minus eight का स्क्वायर रूट। उसके बाद हम y की भी वैल्यू निकाल लेते हैं। Y जो है वो हमारे पास वन ओवर फाइव का स्क्वायर रूट इसमें हम पुट करेंगे। x डैश जो है वो हमारे पास प्लस माइनस एट का स्क्वायर रूट और y डैश जो है वो ज़ीरो है। तो y is equal to one over five का square root plus minus eight का स्क्वायर रूट। अब ये एक्स वाई हमारे पास ये आ जाएगा। अब हम आते हैं इसके फिगर की तरफ। फिगर जो है इसका क्या बन जाएगा, इसका जो मेजर एक्सिस है आ, इसका जो सेंटर है वो माइनस टू वन है और plus two one over five two plus एक हम प्लस का लेंगे ना, इसकी दो वैल्यूज़ हमारे पास आ रहे हैं, one over five two plus eight का square root, one over five two minus eight का स्क्वायर रूट। एक प्लस की लेंगे हम, एक माइनस की लेंगे। प्लस की हम ये वाली ले लेते हैं। ये हमारे पास क्या है, इसके वर्टिसेस है, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, वन ओवर फाइव का square root two plus eight का स्क्वायर रूट, ये इसका एक्स आ जाएगा। उसके साथ साथ y जो है इसकी भी दो वैल्यूज़ है, प्लस वाली हम यहाँ पे लेंगे वन ओवर फाइव क्योंकि ये फर्स्ट क्वाड्रेंट है, प्लस एट का स्क्वायर रूट, ये इसका फर्स्ट जो है वो वर्टिस वो वर्टेक्स आ जाए। उसके बाद दूसरा आपने खुद लिखना है, वो फिर हम ये माइनस वाला ये इधर भी माइनस का लेंगे, इसका भी ये माइनस का आ जाएगा। अब हम इसको क्या करते हैं, बना लेते हैं, तो ये हमारे पास इसका ये फिगर बन जाएगा। ये इसका सेंटर आएगा, सेंटर जो है वो थोड़ा सा इधर आ जाएगा, सेंटर इसका ये है। अब इसकी जो वर्टिसेस है वो हमारे पास ये दो आ गए। फोसाई जो है इसके क्या आ जाएंगे, फोसाई यहाँ पे हमने लिखे हुए हैं, वो हमारे पास है two comma one minus two comma one, ये आ जाएगा two comma one और दूसरा जो है वो minus two comma minus one. तो ये इसका फिगर आ गया, यानी इसको हमने क्या किया, एनालाइज किया, ये हमारे पास ellipse आया, फिर हमने इसके फोसाई फाइंड किए, सेंटर फाइंड किया और वर्टिसेस फाइंड किए, और इसको हमने प्लॉट, इसका डायग्राम भी हमने, फिगर भी हमने बना लिया। तो यही हमें क्वेश्चन में जो है यही हमसे मांग रहा है। आ, उसके बाद है क्वेश्चन ट्वेंटी वन और ट्वेंटी टू जो है आप बिल्कुल सिमिलर मेथड से इसको सॉल्व कर सकते हैं। ट्वेंटी थ्री जो है इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ। इसको भी बिल्कुल हम उसी तरह कंपेयर करके ए की वैल्यू हमारे पास टू है, टू आ जाएगी और टू एच हमारे पास सिक्स आ जाएगा, तो एच हमारे पास थ्री बन जाएगा। इसी तरह बी जो है वो टेन आ जाएगा। हमें पहले एच का स्क्वायर माइनस ए बी को मालूम करना है। थ्री का स्क्वायर माइनस ए बी यानी टू इंटू टेन, ये आ जाएगा nine minus twenty is equal to minus eleven less than zero. तो इसका मकसद ये हुआ कि एच का square minus a b less than zero आ गया, नेगेटिव आ गया। तो ये जो कॉनिक है, कॉनिक हमारे पास ellipse है, ellipse आएगा। अब जब ये ellipse आएगा, अब हमें क्या चाहिए, थीटा चाहिए। Tan two theta is equal to two h a minus b, theta को ये वैल्यू मस्ट बी सेटिस्फाइड। एच जो है वो हमारे पास थ्री है और ये आ जाएगा, ए की जगह पे हम टू लगाएंगे और बी की जगह पे टेन, ये आ जाएगा सिक्स ओवर माइनस एट, ये आ जाएगा three over four with minus sign. अब टेन टू थीटा जो है वो two tan theta over one minus tan square theta is equal to minus three over four. इसको जब आप सिंप्लीफाई करेंगे, इसको आप उधर ले जाएं, ये क्वाड्रेटिक बन जाएगा, फिर आप इसको जो है सिंप्लीफाई कर दें, टेन थीटा की वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, three comma minus one upon three. अब थीटा को जो है वो बिटवीन ज़ीरो एंड नाइन्टी होना चाहिए, लिहाजा हम इसकी ये वाली वैल्यू कंसिडर करेंगे, इसको छोड़ देंगे, तो ये आ जाएगा tan theta is equal to three. अब आपने बिल्कुल सिमिलर मेथड से जैसे आपने वो पिछले वाली क्वेश्चन जो है आपने सॉल्व किए, आप उसी तरीके से पिछला वाला जो क्वेश्चन था sine theta is equal to three over ten under root, इसी तरह कॉस थीटा जो है वो one over ten under root आ जाएगा। अब हमें क्या चाहिए, ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन चाहिए। एक्स जो है वो x dash cos theta plus y dash sine theta की इक्वल है, तो x x dash cos theta जो है वो हमारे पास क्या है, वन ओवर टेन का स्क्वायर रूट, प्लस, सॉरी इधर माइनस आता है, minus y dash sine theta. Sine theta जो है वो थ्री, यहाँ पे मैंने गलत लिखा है, थ्री ओवर टेन का square root with y dash. X बराबर है, इसमें से मैं वन अपॉन टेन का स्क्वायर रूट बाहर निकाल लेता हूँ, x dash minus three y dash, ये हमारे पास एक्स आ जाएगा। फिर वाई जो है वो हमारे पास क्या आएगा, x dash sine theta plus y dash cos theta. इसमें हम वैल्यू लगा लेंगे, ये आ जाएगा एक्स डैश साइन थीटा हमारे पास क्या है, थ्री ओवर टेन का square root plus y dash हमारे पास है वाई डैश कॉस थीटा जो है वो वन ओवर टेन का स्क्वायर रूट बराबर है वन अपॉन टेन का square root three x dash plus y dash. ये हमारे पास क्या आ जाएगा, वाई, एक्स हमारे पास ये आएगा, वाई हमारे पास ये आएगा। उसके साथ साथ हम क्या करते हैं, एक्स डैश भी मालूम कर लेते हैं और वाई डैश भी हम मालूम कर लेते हैं। एक्स डैश क्या आएगा और वाई डैश क्या आएगा। अब एक्स डैश जो है वो हमारे पास x cos theta plus y sine theta, इसमें जब मैं वैल्यू लगाऊंगा x dash is equal to x cos theta की वैल्यू है वन ओवर टेन का स्क्वायर रूट, इसको मैं बाहर भी निकाल लेता हूँ। हमारे पास इधर एक्स फिर प्लस वाई साइन थीटा जो है वो क्या है थ्री ओवर टेन, तो ये थ्री वाई बन जाएगा, थ्री वाई। उसके बाद वाई डैश जो है वो क्या आ जाएगा, वाई डैश हमें पता है कि minus x sine theta plus y cos theta, y dash is equal to, इसमें भी मैं वन अपॉन टेन का स्क्वायर रूट बाहर निकाल लेता हूँ, एक्स हमारे पास साइन थीटा हमारे पास थ्री वाई है यानी माइनस थ्री एक्स, और कॉस थीटा जो है वो वन अपॉन टेन का स्क्वायर रूट है, तो ये आ जाएगा वाई, वन अपॉन टेन का स्क्वायर रूट मैंने बाहर निकाल दिया। तो ये एक्स डैश वाई डैश की वैल्यू ये आ गई, एक्स वाई की वैल्यू हमारे पास ये आई। अब इस एक्स वाई की वैल्यू हम इस इक्वेशन में पुट कर देंगे, पुट इन वन, इसको हम वन का नाम देते हैं। जब हम इसमें पुट कर देंगे तो ये बन जाएगा two x dash one upon ten का square root x dash minus three y dash का स्क्वायर, फिर प्लस सिक्स x y. X हमारे पास क्या है, वन अपॉन टेन का square root x dash minus three y dash into one upon ten का स्क्वायर रूट वाई हमारे पास है three x dash plus y dash plus b y का स्क्वायर यानी टेन वाई का स्क्वायर, टेन वाई का स्क्वायर यानी वन अपॉन टेन का square root three x dash plus y dash का whole square minus eleven is equal to zero. अब हम इसको सिंप्लीफाई करते हैं, प्लस वाई डैश का एक्स डैश का स्क्वायर ओवर वन, वाई डैश का स्क्वायर, अब वाई डैश का square over eleven is equal to one, ये इसका इक्वेशन आ जाए। एक्स का स्क्वायर ओवर वन, वन को हम वन का स्क्वायर भी लिख सकते हैं, वाई डैश का स्क्वायर ओवर अलेवन, अलेवन की जगह पे हम अलेवन का अलेवन पे स्क्वायर रूट डाल के उसको स्क्वायर उसको स्क्वायर की फॉर्म में लिख लेंगे, वो हम लिख सकते हैं, वापस ये कैंसिल हो जाएगा, हमारे पास अलेवन आ जाए। अब पहले हम इसका आते हैं सेंटर पर। सेंटर जो है इसका कहाँ पर आ रहा है, सेंटर जो है वो x dash equal to zero और y dash equal to zero, क्योंकि हमें पता है कि x का स्क्वायर और ए का स्क्वायर प्लस वाई का स्क्वायर और बी का स्क्वायर का सेंटर जो है वो ओरिजिन पर होता है, ज़ीरो व ज़ीरो पे होता है। तो इसका सेंटर जो है वो ज़ीरो व ज़ीरो पे आ रहा है। अब हम क्या करते हैं, हमें इक्वेशन जो है वो x की फॉर्म में दी हुई, तो हम इसमें पुट कर देंगे। X हमारे पास क्या आ जाएगा, वन ओवर टेन का square root x dash zero y dash zero, तो ये zero minus zero is equal to zero आ जाएगा। Y भी इसी तरह हम यहाँ पे पुट कर लेते हैं, ये x ज़ीरो है y ज़ीरो है, ज़ीरो प्लस ज़ीरो ज़ीरो और इसके साथ मल्टीप्लाई होगा अगेन ज़ीरो आएगा, तो हमारे पास इसका जो सेंटर है वो ज़ीरो व ज़ीरो आ जाएगा। उसके बाद हम आते हैं वर्टिसेस की तरफ। वर्टिसेस में अगर हम देख लें, हम हमारे पास जो है इसमें ए हमारे पास ये आ जाएगा और बी ये आए, क्योंकि ये इससे ग्रेटर है, तो ए हमारे पास अलेवन का स्क्वायर रूट यानी इसका जो फोसा वर्टिसेस है वो इस फॉर्म में आ जाएंगे, अलेवन प्लस माइनस ए का plus minus comma plus minus a. अब ए जो है वो हमारे पास क्या है, ए हमारे पास ये है अलेवन का, ए का स्क्वायर हमारे पास अलेवन है, स्क्वायर रूट का जब हम स्क्वायर रूट लेंगे तो ये अलेवन का स्क्वायर रूट बन जाएगा, यानी प्लस माइनस ए जो है वो प्लस माइनस अलेवन का स्क्वायर रूट के इक्वल है। अब x जो है वो हमारे पास डैश ज़ीरो है, y डैश जो है वो प्लस माइनस अलेवन का स्क्वायर रूट है। X डैश ज़ीरो हो हम इसमें पुट कर लेंगे और y डैश की वैल्यू जो है वो हमारे पास प्लस माइनस अलेवन का स्क्वायर रूट है, हम इसमें पुट कर देते हैं। तो x हमारे पास क्या आ जाएगा, वन अपॉन टेन का square root into x dash zero है तो ये ज़ीरो आएगा, माइनस थ्री प्लस माइनस, यहाँ पे बल्कि मैं लिख लेता हूँ प्लस माइनस अलेवन का स्क्वायर रूट That is equal to one upon ten का स्क्वायर रूट विद मल्टीप्लाई हो जाएगा, बल्कि मैं यहाँ पे लिख भी लेता हूँ, प्लस माइनस थ्री इंटू अलेवन हमारे पास आ जाएगा। उसके बाद y जो है वो क्या आएगा, उसमें भी x डैश ज़ीरो है, y हमारे पास ये है, तो वो बन जाएगा वन अपॉन टेन का स्क्वायर रूट थ्री एक्स हमारे पास ज़ीरो है, y डैश की वैल्यू हमारे पास प्लस माइनस अलेवन का स्क्वायर रूट है। अब अगर हम देख लें इसकी जो फिगर है, इसके वर्टिसेस हमारे पास minus three eleven upon ten का स्क्वायर रूट, अलेवन अपान टेन का स्क्वायर होल का स्क्वायर रूट, फिर उसके बाद ए डैश जो है वो हमारे पास ये आ जाए। अब हम क्या करते हैं, इनकी वैल्यूज़ लगा लेते हैं। एक हमारे पास इधर इसकी वैल्यू आएगी, एक इधर आएगी, इसकी वर्टिसेस हैं और ये सेंटर में से ये लाइन गुजर रहा है। अब हम क्या करते हैं, इसको प्लॉट कर लेते हैं। ड्राइंग मेरी थोड़ी सी वो सही नहीं है, सॉरी फॉर दैट। ये इसका फिगर हमारे पास आ जाएगा। उसके बाद है क्वेश्चन 24, आप उसी तरीके से कर सकते हैं। 25 की तरफ हम आते हैं। इसमें ए हमारे पास ये है एच और बी, ए हमारे पास 16, टू एच हमारे पास 24, जस्ट एच जो है वो 12 आ जाएगा विद माइनस साइन, बी हमारे पास 9 आ जाएगा। अब एच का square minus A B, H का स्क्वायर माइनस ट्वेल्व का square minus A B sixteen into nine, ये one double four minus one double four बन जाएगा। ये हमारे पास ज़ीरो इसका रिजल्ट आएगा। जब ज़ीरो आएगा तो कोनिक जो है, कॉनिक इज पैराबोला। अब हम क्या करते हैं, इसका थीटा फाइंड करते हैं। What will be theta. Theta को ये रिलेशन सेटिस्फाइड करना चाहिए जो कि हमारे पास है two H A minus B. अब टू एच की जगह पे हम इसकी वैल्यू लगाएंगे minus twelve over A minus B, यानी सिक्सटीन माइनस नाइन। इसको जब मैं सिंप्लीफाई कर दूंगा ये क्या आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी फोर, और इन दोनों को जब मैं सिंप्लीफाई कर दूंगा ये सेवन आ जाएगा। अब इसकी हम वैल्यू लगा लेते हैं, ये आ जाएगा tan two theta, two tan theta sorry, one minus tan square theta is equal to minus twenty four over seven. By similar method आप जो है जैसे पिछले सवालों में हमने किया था, आप टेन थीटा इसको सॉल्व करके टेन थीटा आपके पास ये आ जाएगा, फिर टेन थीटा से आप साइन और कॉस थीटा की वैल्यू मालूम कर दें, वो आपके पास ये वाली वैल्यू जो है वो आ जाएगी। अब हम आते हैं इसकी ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन की तरफ। ट्रांसफॉर्मेशन इक्वेशन जो है इसका क्या बनेगा, वो हमें पता है कि x is equal to x dash cos theta plus y dash sine theta, और इसी तरह y जो है वो x dash sine theta minus y dash का, ये यहाँ पे माइनस आता है, सॉरी इधर जो है प्लस आता है। अब x dash cos theta, cos theta की वैल्यू हमारे पास है थ्री ओवर फाइव, तो इससे मैं वन ओवर वन ओवर फाइव इधर भी है इधर भी, इसमें से मैं कॉमन निकाल लेता हूँ, ये आ जाएगा थ्री एक्स डैश माइनस इधर साइन थीटा के साथ जो है फोर है, तो ये फोर वाई डैश हमारे पास एक्स आ जाएगा। फिर वाई जो है दोनों के साथ हमारे पास वन ओवर फाइव का स्क्वायर, वन अपॉन फाइव जो है वो कॉमन है, तो एक्स के साथ फोर आ जाएगा, four x dash plus three y dash. ये एक्स और वाई की वैल्यू हमारे पास आ जाए। जब हम इसका x is equal to x x dash, वो हमें पता है कि x cos theta plus y sine theta की इक्वल है, और वाई डैश जो है वो आ, इसका reverse minus x sine theta plus y cos of theta. अब हम साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यूज़ में बाय सिमिलर मेथड हम एक्स डैश इसमें कॉस थीटा साइन थीटा की वैल्यू पुट करेंगे, हमारे पास ये आ जाएगा। और इसी तरह वाई डैश का हमें पता है minus x sine theta plus y cos theta sine और कॉस थीटा की वैल्यू हम लगाएंगे तो हमारे पास ये आ जाएगा। अब हम इसको इस इक्वेशन में पुट करेंगे, पुट इन इक्वेशन वन, इसको हम वन का नाम देते हैं, और फिर मैं इसको सिंप्लीफाई भी कर लेता हूँ। जब मैं इसको इसमें पुट कर दूंगा सिक्सटीन एक्स का स्क्वायर, एक्स हमारे पास क्या है, एक्स हमारे पास ये है one over five three x dash minus four y dash का square minus twenty four x, x हमारे पास क्या है one over five three x dash minus four y dash, y की वैल्यू हमारे पास है one over five four x dash plus three y dash plus nine y का स्क्वायर। वाई हमारे पास क्या है one over five four x dash plus three y dash का होल स्क्वायर प्लस हंड्रेड एक्स की वैल्यू हमारे पास क्या है one over five three x dash minus four y dash और माइनस टू हंड्रेड इसकी वैल्यू क्या है y की, y की वैल्यू है one over five four x dash plus three y dash plus hundred is equal to zero. अब ये हमारे पास एक इक्वेशन आ गया, इसको मैं सिंप्लीफाई कर लेता हूँ, इसका रिज़ल्ट लिख लेता हूँ, आप भी इसको फिर सिंप्लीफाई करके इसका रिज़ल्ट लिख लें। तो ये पैराबोला की, जब इसको मैं सिंप्लीफाई करूँगा हमारे पास ये रिज़ल्ट आएगा। अब ये पैराबोला की इक्वेशन है जिसका हमारे पास वर्टेक्स क्या है, माइनस थ्री कॉमा फोर। ये इस फॉर्म में हम इसको लिख सकते हैं y minus h y minus k four a x minus h. अगर इधर प्लस हो तो हम क्या करते हैं, इसको ट्वाइस माइनस इसके साथ मल्टीप्लाई कर लेते हैं, माइनस एच व के जो है इसका सेंटर आ जाएगा, माइनस एच व के, ये भी इसका उसी वाला फॉर्म है। तो एक्स डैश जो है वो माइनस थ्री है, वाई डैश जो है वो फोर है। इसमें मैं पुट कर लेता हूँ एक्स डैश इसमें और वाई डैश इसमें जब मैं पुट करूँगा हमारे पास x क्या आ जाएगा, x is equal to one over five three, x dash जो है वो थ्री है, minus three minus four, y dash जो है वो फोर है। इसको जब मैं सिंप्लीफाई करूँगा माइनस नाइन और ये सिक्सटीन, ये आ जाएगा x बराबर है माइनस फाइव। वाई डैश जो है वो क्या आ जाएगा, सॉरी वाई, वाई हमारे पास आ जाएगा one over five four, x dash की वैल्यू मैं लगा लेता हूँ minus three plus three, y dash की वैल्यू फोर है, माइनस ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व, ये ज़ीरो आ जाएगा। तो इसका जो वर्टेक्स है वो क्या है, वो माइनस फाइव कामा ज़ीरो पे है। उसके बाद इसके एक्सिस की तरफ हम आते हैं। एक्सिस में अगर हम देख लें, इसका जो एक्सिस है वो हमारे पास है एक्स एक्सिस, वाई डैश बराबर है फोर, वाई डैश माइनस फोर, यानी इस पे वाई डैश वाई वाली जो वैल्यू है वो ज़ीरो की इक्वल होंगी। इसको हम उधर ले जाएंगे, वाई डैश बराबर है फोर। अब वाई डैश की मैं वैल्यू यहाँ पे लिख लेता हूँ, One over five minus three x plus four y is equal to four. इसको मैं उधर ले जाऊंगा, ये ट्वेंटी बन जाएगा। Minus three x plus four y is equal to twenty. अब इससे मैं माइनस कॉमन निकाल लेता हूँ, three x minus four y, ये माइनस ट्वेंटी है, इधर आके प्लस का ट्वेंटी बन जाएगा। ये हमारे पास इसकी इक्वेशन ऑफ एक्सिस आ जाएगी। उसके बाद हम आते हैं इसके फोकस की तरफ। चूँकि ये पैराबोला जो है इसका जो फोकस है वो हमारे पास आ, किस चीज़ पर है, एक्स एक्सिस पर है, लिहाजा y डैश माइनस फोर को ज़ीरो होना चाहिए और x डैश प्लस थ्री जो है वो हमारे पास वन आएगा। X dash plus three is equal to one, y dash plus minus four is equal to zero. ये क्यों आएगा? अगर इसकी जगह पे मैं कैपिटल एक्स कैपिटल वाई लिख लूँ, वाई का square is equal to four a capital X, a हमारे पास क्या आ जाएगा, इसका फोकस क्या बन जाएगा, इसका फोकस हमारे पास आएगा एफ ए कॉमा ज़ीरो, यानी इसका एक्स ए है, वाई जो है वो ज़ीरो है। इन इस इक्वेशन को मैं इक्वेट कर देता हूँ इसके साथ, तो फोर फोर के साथ कैंसिल, ए हमारे पास क्या आ जाएगा one, a is equal to one, तो फोकस इसका बनेगा वन कॉमा ज़ीरो। अब ये इन टर्म ऑफ दिस है, यानी y dash minus four is equal to zero, x dash plus three जो है वो चूंकि ये x डैश प्लस थ्री है और ये y डैश माइनस फोर है, तो इसको मैं उधर ले जाता हूँ, y डैश बराबर है फोर, x डैश बराबर है माइनस टू। अब हम क्या करते हैं, इसकी वैल्यूज़ जो है वो फाइंड कर लेते हैं। X डैश जो है वो माइनस टू है, y डैश फोर है, तो एस एक्स क्या आ जाएगा इसका, x is equal to one over five, x dash is minus two, minus two और थ्री ये सिक्स आ जाएगा, माइनस फोर इंटू फोर ये सिक्सटीन आ जाएगा। इसको जब मैं मल्टीप्लाई कर दूंगा ये आ जाएगा माइनस ट्वेंटी टू ओवर फाइव। इसी तरह y जो है, y हमारे पास one over five four x dash, x dash जो है वो माइनस टू है, plus three y dash, three y dash जो है वो फोर है, y is equal to one over five minus eight plus twelve, Y बराबर है, इन दोनों को आप सब्ट्रैक्ट कर दें, ये फोर आ जाएगा, फोर ओवर फाइव। एक्स हमारे पास minus twenty two over five, Y जो है वो फोर ओवर फाइव। इसका जो फोकस है वो हमारे पास क्या बन जाए, क्या बन रहा है, वो हमारे पास है minus twenty two over five, four over five, यानी वो यहाँ पे बन रहा है minus twenty two over five comma four over five. उसके बाद इसका जो वर्टेक्स है वो यहाँ पे बन रहा है। इसको जब मैं बना लूँगा तो ये कुछ इस तरह बन जाए। सॉरी, मेरी ड्राइंग जो है वो कुछ सही नहीं है, तो आप माइंड ना करें। तो ये इसका फिगर हमारी, ये इसका वर्टेक्स है जो कि हमारे पास क्या है, minus five comma zero, minus five comma zero, और ये इसकी इक्वेशन है लाइन पे एक्सिस की इसकी इक्वेशन ये आ जाएगी। थैंक यू फॉर वाचिंग। अगर आप न्यू हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है, ये लेक्चर आपको अच्छा लगा है तो आप इसको लाइक भी करें। अगर कोई मसला हो इस लेक्चर में तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख लें।